हेलो बच्चों, कैसे हो? आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको चार स्मॉल स्मॉल tricks या कंसेप्ट देने जा रहा हूं और that is very important. इस पे बेस्ड प्रॉब्लम बहुत सारे आते हैं। तो देखिए ट्रिक नंबर 1, राइट, कि अगर आपको bond angle comparision करना हो, अगर आपको मॉलिक्यूल गिवन है और पूछा जाए किसमें bond angle ज़्यादा होगा किसमें कम होगा, या इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो डिक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करो, तो इस टाइप के प्रॉब्लम को आप ये चार पॉइंट के थ्रू कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 1 कि आपको सबसे पहले क्या करना है, hybridisation निकाल लेना है, राइट, जो आपको बता रखा हूँ tricks वाले वीडियो लेक्चर में, hybridisation वाले में, राइट। hybridisation आपने निकाल लिया। अगर hybridisation sp, sp2, sp3 ये सब अगर आ रहा है, that means different hybridisation है, तो you know sp में सबसे ज़्यादा एंगल होता है 180, sp2 में कितना होता है 120 डिग्री, राइट, इसमें 180 डिग्री होते हैं, और sp3 में 109 28 मिनट होता है, जिसको मैं अप्रॉक्स ले रहा हूँ 110। तो यहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो अगर डिफरेंट hybridisation आ रहा है तो sp वाले का सबसे ज़्यादा bond angle होगा, उससे कम sp2 का होगा, उससे कम sp3 का होगा। फॉर एग्जांपल जैसे BeCl2 में sp hybridisation है तो इसका bond angle सबसे ज़्यादा होगा, BF3 में sp2 है तो फिर इसका होगा, CH4 में sp3 है तो सबसे कम इसका होगा। तो इस टाइप के प्रॉब्लम की मैं बात कर रहा हूँ। पॉइंट नंबर 2 कि अगर hybridisation सेम हो गया तब क्या करेंगे सर? अगर hybridisation सेम हो जाता है तो आपको फिर चेक करना है लोन पेयर। अगर लोन पेयर इंक्रीज हो रहा है तो bond angle क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, राइट। क्यों? क्योंकि you know सबसे ज़्यादा रिपल्सन किस में होगा, लोन पेयर लोन पेयर के बीच। अगर दो लोन पेयर होंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा रिपल्सन होगा, तो उसके रिपल्सन होने की वजह से बॉन्ड पेयर के बीच एंगल कम हो जाएगा। तो इसलिए lone pair lone pair repulsion सबसे ज़्यादा होंगे, उससे कम repulsion lone pair bond pair में होगा, और सबसे कम repulsion bond pair bond pair में होता है। तो कहने का सिंपल सा पॉइंट ये है कि अगर hybridisation अपने चेक किया वो सेम आ रहा है और लोन पेयर इंक्रीज हो रहा है तो bond angle डिक्रीज हो जाएगा। फॉर एग्जांपल जैसे CH4 NH3 H2O, इन तीनों में अगर आप hybridisation निकालोगे तो तीनों में अगर hybridisation sp3, यहाँ पे 0 लोन पेयर है, यहाँ पे 1 लोन पेयर है, यहाँ पे 2 लोन पेयर है। लोन पेयर इंक्रीज हो गया तो bond angle क्या हो जाएगा, डिक्रीज। क्यों? क्योंकि लोन पेयर लोन पेयर repulsion की वजह से जो bond angle में कम हो जाएंगे, तो इसीलिए आपका ये ऑर्डर रहेगा। Now next third point कि अगर hybridisation भी सेम हो जाता है, लोन पेयर भी सेम हो जाता है। ध्यान से देखो जो पॉइंट सब लिखा हमने एक सीरियल ऑर्डर में लिखा है। hybridisation डिफरेंट है तो क्या करेंगे, सेम है बट लोन पेयर डिफरेंट हो रहा है तो क्या करेंगे, अगर सेम है लोन पेयर भी सेम है तो फिर आपको देखना पड़ेगा कि सराउंडिंग एटम अगर सेम है और सेंट्रल एटम डिफरेंट हो रहा है, सराउंडिंग सेम है बट सेंट्रल डिफरेंट हो रहा है, तो फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होगी तो bond angle भी कम होगा। फॉर एग्जांपल NH3 PH3 में तो देखो hybridisation same, sp3 sp3, lone pair same, 1 1 lone pair, surrounding same, hydrogen hydrogen. तो अब हम किससे जाएंगे, सेंट्रल एटम से। सेंट्रल एटम क्या हो रहा है, डिफरेंट हो रहा है, तो सेंट्रल एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर कम होगी तो bond angle भी क्या होगा, कम हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे bond angle का ऑर्डर ये रहेगा। सिमिलरली hybridisation सेम है, लोन पेयर सेम है, सेंट्रल सेम है, बट सराउंडिंग अगर डिफरेंट है तब क्या करेंगे। फॉर एग्जांपल NF3 और NCl3 दोनों में hybridisation sp3, lone pair दोनों में same, 1 1, central atom same, nitrogen nitrogen, surrounding different हो रहा है, तो फिर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर कम हो रहा है तो bond angle इंक्रीज होगा। यहाँ पे ध्यान दे उल्टा क्यों, क्योंकि सराउंडिंग एटम का साइज अगर बढ़ेगा तो उनके बीच रिपल्सन होंगे, तो उसकी वजह से bond angle क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। तो इस केस में bond angle का ये ऑर्डर होगा। तो ये तीन पॉइंट क्लियर होगा। चौथा पॉइंट ये है कि अगर more than one lone pair है तब क्या करेंगे सर। तो अगर एक से ज़्यादा लोन पेयर है तो अब मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक्चुअल शेप उसका ड्रॉ कर लो, जो कि hybridisation वाले ट्रिक में बता रखा हूँ, एंड then उसके बाद आप फाइंड आउट करो। जैसे XeF2, तो XeF2 का शेप जो हो जाएगा एक्चुअल में कैसा हो जाएगा आपका, लीनियर हो जाएगा। ये तीन लोन पेयर की वजह से ये कैंसिल हो जाएंगे 120 पे, तो एक फ्लोरीन प्लेन के अप और एक फ्लोरीन प्लेन के डाउन। और XeF4 में कैसा रहेगा, ये 180 पे लोन पेयर कैंसिल और ये चार फ्लोरीन आपके एक प्लेन में। तो इसलिए मैं बोला कि अगर एक से ज़्यादा लोन पेयर है तो बेटर है कि आप शेप ड्रॉ कर लो। अब आपको पता लग गया लीनियर है, 180 डिग्री है, और जबकि ये 90 डिग्री इनके बीच है, राइट। तो इसलिए bond angle की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा XeF2 में होगा in comparison of XeF4। तो वेरी सिंपल, जस्ट मैं एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। अगर hybridisation डिफरेंट है तो sp का सबसे ज़्यादा होगा, फिर उससे कम sp2, उससे कम sp3। Hybridisation same है, लोन पेयर इंक्रीज हो रहा है तो bond angle डिक्रीज हो जाएगा। अगर hybridisation भी सेम है, लोन पेयर भी सेम है, तो सेंट्रल और सराउंडिंग पे जाकर के देखेंगे। अगर सराउंडिंग सेम सेंट्रल डिफरेंट तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगा तो bond angle कम होगा। सेंट्रल सेम है लेकिन सराउंडिंग डिफरेंट है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगा तो bond angle इंक्रीज होगा। और अगर एक से ज़्यादा लोन पेयर आ रहा है तो फिर आप एक्चुअल शेप ड्रॉ कर करके फिर चेक कर लें bond angle क्या है उसमें। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट की, that is intermolecular force of attraction. तो यहाँ पे एक पॉइंट मैं क्लियर करना चाहता हूँ, इंटरमॉलिक्यूलर अपने आप में सजेस्ट कर रहा है आपको कि दो मॉलिक्यूल के बीच में बात कर रहे हैं। अभी तक जो हमने बॉन्डिंग की बात की थी वो दो एटम के बीच, जैसे HF, तो हाइड्रोजन और फ्लोरीन एटम के बीच जो बॉन्डिंग है that is chemical bond, वो वाली बात नहीं कर रहे हैं। अब HF एक मॉलिक्यूल बन गया, दूसरा HF एक मॉलिक्यूल है, उन दोनों के बीच बॉन्डिंग की बात कर रहे हैं। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दो मॉलिक्यूल के बीच, फॉर एग्जांपल जैसे वाटर का एक मॉलिक्यूल बन गया, दूसरे वाटर के मॉलिक्यूल के बीच जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा उसके बारे में बात करने जा रहे हैं, राइट।
या फिर वाटर का एक मॉलिक्यूल हो गया और HF का एक मॉलिक्यूल, उनके बीच जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, इसके बारे में हम लोग बात करने जा रहे हैं। HF के बीच भी एक अट्रैक्शन है, that is chemical bond. हम वो बात नहीं कर रहे हैं, दो मॉलिक्यूल के बीच जो बॉन्डिंग होगी that is intermolecular force of attraction के नाम से जाना जाता है, तो उसके बारे में बात करने जा रहे हैं। तो that's very simple, ये टोटल 5 टाइप के हो जाएंगे और नेम से ही क्लियर होंगे, इसलिए इसमें ज़्यादा आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आयन डायपोल, नेम अपने आप में सजेस्ट कर रहा है एक आयन होना चाहिए। आयन कब बनेगा? जब आयनिक कंपाउंड होगा। तो आयन डायपोल मतलब पोलर कंपाउंड को भी, और इसका मैं ट्रिक दे रखा हूँ कि आप कैसे पहचानेंगे कोई भी कोवलेंट मॉलिक्यूल पोलर होगा या नॉन पोलर होगा। तो आयन डायपोल मतलब एक आयन होना चाहिए और एक डायपोल। That means ion में आइदर कैटायन हो सकते हैं या एनायन हो सकते हैं, और डायपोल मतलब कोई पोलर कंपाउंड। एग्जाम्पल अगर बात करें आप तो जैसे Na+ और वाटर, तो ये आयन हो गया और water is a polar molecule, तो इसमें आयन डायपोल इंटरेक्शन होगा। सिमिलरली Cl- anion हो गया और HF ये एक पोलर मॉलिक्यूल हो गया, तो इसमें आयन डायपोल इंटरेक्शन होगा। दूसरा है डायपोल डायपोल। तो डायपोल डायपोल मतलब दोनों मॉलिक्यूल पोलर होना चाहिए, दोनों सेम भी हो सकते हैं डिफरेंट भी। जैसे सिर्फ H2O, तो H2O के एक मोल भी लिए तो you know 6 × 10 की पावर 23 मॉलिक्यूल्स हैं, तो पोलर कंपाउंड है वाटर, इसलिए इनके बीच क्या होगा, डायपोल डायपोल इंटरेक्शन होगा। या फिर वाटर में आप NH3 कोई दूसरा ऐड कर दें तो ये भी पोलर है, ये भी पोलर है, तो इनके बीच जो इंटरेक्शन होगा उसको बोलेंगे dipole dipole interaction. Next is ion induced dipole. Ion induce मतलब आयन ने इंड्यूस किया है, राइट, इसलिए आयन हो गया तो कैटायन या एनायन होगा, और इंड्यूस डायपोल मतलब पहले से वो पोलर नहीं था इसलिए वो नॉन पोलर कंपाउंड होगा। फॉर एग्जांपल Na+ और Cl2 के बीच, या फिर Na+ and carbon dioxide के बीच, तो ये आयन हो गया आपका और ये नॉन पोलर कंपाउंड हो गया। तो अगर कैटायन या anion plus non polar compound के बीच अगर फोर्स ऑफ इंटरेक्शन है तो उसको बोलेंगे आयन इंड्यूस। इसको मैं एक सिंपल वे में समझाता हूँ। आयन इंड्यूस का क्या मतलब है, जैसे सपोज करो कि आप अपने दोस्तों के साथ मूवी देखने जा रहे हो, आपने अपने दोस्त को कॉल किया कि मूवी देखने चलना है, तो वो मना करेगा, राइट, कि मुझे पढ़ना है, ये है वो है, बहुत सारे बहाने लगाए। लेकिन अगर आपने एक बार तो बोल दिया कि ये मूवी मैं दिखाऊंगा तो फिर वो इंड्यूस हो जाएगा, राइट। तो बिल्कुल वैसा ही है कि ये कैसा था, नॉन पोलर था, इस पर कोई चार्ज नहीं था, लेकिन इसके प्रेजेंस में आकर के ये पोलराइज हो गया है, तो इसलिए आयन इंड्यूस। वैसे ही डायपोल अगर इंड्यूस करेगा तो डायपोल इंड्यूस, तो इसमें एक पोलर कंपाउंड का होना जरूरी है और एक नॉन पोलर का। फॉर एग्जांपल वाटर पोलर है, CO2 non polar है, तो इनके बीच जो इंटरेक्शन होगा उसको क्या बोलेंगे, डायपोल इंड्यूस, क्योंकि डायपोल ने इंड्यूस किया, यहाँ पे आयन ने किया था इसलिए आयन इंड्यूस।
And last London या डिस्पर्सन फोर्स, that is सबसे वीकेस्ट फोर्स होता है ये नॉन पोलर कंपाउंड के बीच लगेंगे या मॉलिक्यूल के। फॉर एग्जांपल Cl2, तो ये नॉन पोलर है तो इनके बीच जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा उसको लंदन या डिस्पर्सन फोर्स बोलेंगे। सिमिलरली मीथेन, CO2 जितने भी नॉन पोलर है उसको। तो ये अगर आप ध्यान से देखो तो कभी कभी इनका पूछ लिया जाता है कि इसमें सबसे स्ट्रॉन्ग कौन होगा, तो मैं उसी ऑर्डर में लिखा हूँ। सबसे स्ट्रॉन्ग आपका 1 होगा, that is ion dipole, फिर 2 होगा that is dipole dipole, फिर उससे कम 3 होगा आयन इंड्यूस, फिर चौथा होगा डायपोल इंड्यूस एंड लास्ट में पांचवा होगा। ये इसके स्ट्रेंथ का ऑर्डर हो जाएगा। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना, वेरी सिंपल है क्योंकि नेम से ही ये सब चीज़ें आपको क्लियर होंगी। तो इसमें ये जो हमने इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन पढ़ा, ये पढ़ा क्यों? क्योंकि इसमें ये वाला जो है डायपोल डायपोल इंटरेक्शन, ये एक इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें एक स्पेशल केस है that is H bonding. H bonding dipole dipole में एक स्पेशल केस है H bonding, जिसको मैं अभी डिस्कस करूंगा। तो अब हम बात करते हैं hydrogen bonding के बारे में, that is very important. तो देखो उसका सिंपल सा ट्रिक क्या है आपको कि आप कैसे पहचानोगे कि किसी मॉलिक्यूल में hydrogen bonding होगा कि नहीं। तो that's very simple. आपको ये देखना है कि हाइड्रोजन का direct connection, hydrogen directly connected phone से है कि नहीं। फोन का मतलब यहाँ पे कि हाइड्रोजन अगर डायरेक्ट बॉन्ड बना रखा है, डायरेक्टली कनेक्टेड है फ्लोरीन से या ऑक्सीजन से या नाइट्रोजन से, अगर इन तीनों में से किसी भी एलिमेंट से डायरेक्टली कनेक्टेड है तो वहाँ पे hydrogen bonding होगा। फॉर एग्जांपल H2O, तो you know oxygen से हाइड्रोजन डायरेक्टली बॉन्ड बना रखा है तो यहाँ पे हो जाएगा NH3, nitrogen से हाइड्रोजन डायरेक्टली अटैच है तो यहाँ हो जाएगा HF, fluorine से अटैच है तो हो जाएगा। अल्कोहल को भी लो या फिनॉल लो तो उसमें हाइड्रोजन आपका ऑक्सीजन से डायरेक्टली कनेक्टेड है तो हो जाएगा। कोई एसिड ग्रुप ले लो तो उसमें आपका हाइड्रोजन ऑक्सीजन से डायरेक्टली कनेक्टेड है तो हो जाएगा। ध्यान दें कि यहाँ पे हाइड्रोजन भी है ऑक्सीजन भी है, बट यहाँ पे hydrogen bonding नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये जो हाइड्रोजन आपका वो ऑक्सीजन से डायरेक्टली नहीं कनेक्टेड है, ये किससे कनेक्टेड है? कार्बन से। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है इसका स्ट्रक्चर, राइट? कैसे? तो ये तीन हाइड्रोजन कार्बन पे हैं, तो इसलिए ये ध्यान दें, ये नहीं कि बस हाइड्रोजन ऑक्सीजन होगा मॉलिक्यूल में तो हो जाएगा, कनेक्शन होना चाहिए, हाइड्रोजन डायरेक्टली कनेक्टेड होना चाहिए फोन से। यहाँ पे हाइड्रोजन डायरेक्टली कार्बन से कनेक्ट है, ऑक्सीजन से नहीं, इसलिए यहाँ पे कोई hydrogen bonding नहीं होगा। तो पहले तो आप पहचानना सीख गए, राइट, कहाँ कहाँ होगा। Now second point कि अगर आपको नंबर ऑफ hydrogen bond निकालना हो किसी मॉलिक्यूल में तो that is very simple. देखो आपको क्या कर लेना, काउंट कर लेना है, क्या, लोन पेयर ऑन फोन।
फ्लोरीन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन पे लोन पेयर काउंट कर लेना है कितना लोन पेयर है, और फ्लोरीन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन में कितना H connected है, फ्लोरीन, ऑक्सीजन या नाइट्रोजन से कितना हाइड्रोजन डायरेक्टली बॉन्ड बना रखा है, ये दोनों काउंट कर लेना है। इन दोनों में जो सबसे कम आएगा, लिस्ट जिसको मैं बोल रहा हूँ, इन दोनों में जो नंबर सबसे कम आएगा उसको 2 से मल्टीप्लाई कर देना है, that will give you number of hydrogen bond. For example अगर मैं NH3 में बात करूं तो यहाँ पे लोन पेयर अगर बात करूंगा N पे तो 1 होगा, और नंबर ऑफ H bond की बात करूंगा तो वो कितना होगा, 3 होगा, क्योंकि नाइट्रोजन से 3 हाइड्रोजन अटैच है। तो यहाँ पे लिस्ट कौन हो गया, ये 1, तो इसलिए H bond इसका कितना हो जाएगा 2 into 1 that is 2। तो अमोनिया में अगर कोई पूछ ले कितने H bond हैं, एक अमोनिया के मॉलिक्यूल कितने hydrogen bond बनाएंगे, तो 2। सिमिलरली अगर वाटर में बात करें तो you know oxygen पे 2 लोन पेयर है तो लोन पेयर भी आपका 2 है, और number of H connected with oxygen तो ये भी 2 ही हैं। तो यहाँ पे बाय the way दोनों सेम है तो किसी एक को भी लिस्ट मान सकते हैं। तो 2 into 2 that is 4। इसका मतलब क्या हो गया, वाटर का एक मॉलिक्यूल 4 H bond से घिरा हुआ है। ओके, सिमिलरली अगर HF में बात करें तो फ्लोरीन के पास 3 लोन पेयर हो गए 3, और number of H connected with fluorine तो वो 1 ही है, तो लिस्ट इसमें 1 हो गया, तो 2 into 1 that is 2। तो इसका मतलब इसमें HF के एक मॉलिक्यूल 2 hydrogen bond से कनेक्टेड होंगे। वैसे ही अगर मैं अल्कोहल में निकालूं या फिनॉल में तो 2 लोन पेयर है, LP आपका हो गया 2, और number of H connected with oxygen तो एक ही है, तो वो एक ही है। तो अगेन 2 इंटू ये लिस्ट हो गया 1, तो यहाँ पे 2, तो अल्कोहल या फिनॉल में एक मॉलिक्यूल 2 hydrogen bond से घिरा हुआ होगा। तो नंबर ऑफ H bond कोई मॉलिक्यूल कितना बनाएगा उसके लिए ये पॉइंट नंबर 2 वाला ट्रिक है। Now point number 3 that is very very important कि जैसे मैंने बोला कि HF में hydrogen bonding जो होगी वो 2 होगी, तो किस तरीके से, ध्यान से देखो, ये HF का एक मॉलिक्यूल लिया मैंने, ये एक मॉलिक्यूल इधर से एक hydrogen bond बना, इधर से, राइट, जिग जैग मैनर में ये बनाता है, तो ये ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। सिमिलरली अगर मैं वाटर में बात करूं तो ये वाटर का मेरा एक मॉलिक्यूल है, तो वाटर के एक मॉलिक्यूल देखो 4 hydrogen bond बनाए, एक ये, एक इधर से 2, एक ये वाला 3 और एक ये 4। एक वाटर मॉलिक्यूल 4 hydrogen bonding से सराउंडेड है, 4 H bond बनाएंगे कैसे, तो उसके लिए यहाँ आपको ट्रिक दे रखा हूँ कि हमने कैसे निकाला है, राइट। तो कोई भी मॉलिक्यूल दे दे आप निकाल लोगे। Now the question है कि इस पे बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा कि सिंगल, ये वाला सिंगल एक hydrogen bond का स्ट्रेंथ बताओ, तो ऑब्वियसली बात है सबसे ज़्यादा HF में होगा, फिर उससे कम H2O में, उससे कम NH3 में। क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस आएगा उतना ज़्यादा पोलैरिटी आएगा, उतना ज़्यादा H bonding होगी। तो सिंगल अगर पूछा तो ये क्वेश्चन में मेंशन करेगा, क्वेश्चन में कुछ मेंशन नहीं है तो ओवरऑल की बात कर रहा है वो, और ओवरऑल में वाटर ज़्यादा हो जाएगा HF से। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ध्यान से देखो तो वाटर में 4 H bond है एक मॉलिक्यूल में, जबकि इसमें एक मॉलिक्यूल में 2 ही है।
राइट। इसलिए वाटर आगे आ जाएगा, फिर HF होंगे, फिर NH3। इसको अगर समझना हो तो सिंपल से मान लो अगर सिंगल H bond जो HF में उसका अगर मान लेते हैं स्ट्रेंथ 5 है और वाटर में मान लेते हैं कि इसका 3 है, राइट। तो ओवरऑल बात करेंगे तो कितना हो जाएगा 10, और इसका बात करेंगे तो 3 4 12, तो देख सकते हो ओवरऑल वाटर जीत गया, राइट। तो इसलिए वाटर का ज़्यादा होगा। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ hydrogen bonding की। तो टाइप्स ऑफ H bonding जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक होता है इंटरमॉलिक्यूलर और एक होता है इंट्रामॉलिक्यूलर। तो पहले तो इसमें ही बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो मैं सिंपल समझा रहा हूँ। इंटर सिटी होता है, दो सिटी को कनेक्ट करते हैं, तो इंटर में क्या होगा, दो मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड होंगे। अगर दो मॉलिक्यूल के बीच बॉन्डिंग हो रही है तो उसको फिर इंटर मॉलिक्यूलर बोलेंगे, दो मॉलिक्यूल मिनिमम रिक्वायर्ड होंगे। और इस टाइप के जो इंटर मॉलिक्यूलर होते हैं वो स्ट्रॉन्गर होते हैं इंट्रा से। इंट्रा में क्या होता है, एक ही मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड होता है, एक ही मॉलिक्यूल के अंदर हो जाता है। और इसके लिए कंडीशन क्या है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कंडीशन क्या है कि 5 या 6 मेंबर रिंग बननी चाहिए। अगर 5 मेंबर रिंग बन रही है ड्यू टू hydrogen bonding या 6 मेंबर रिंग बन रही है तभी जाकर करके इंट्रा होगा, अदरवाइज नहीं होगा। और इंटर में दो मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड होते हैं, इसमें 1 मॉलिक्यूल। ये पॉइंट क्लियर हो गया। एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल वाटर में तो एक वाटर में तो होगा नहीं, एक और वाटर मॉलिक्यूल लेंगे तब जाकर के होगा, तो दो मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड हुआ, इसलिए इसमें इंटर मॉलिक्यूलर। NH3 में दो मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड होंगे, HF में, अल्कोहल में, एसिड में, सब में दो मॉलिक्यूल रिक्वायर्ड होंगे, इसलिए इंटर मॉलिक्यूलर होगा। यहाँ पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे दो मॉलिक्यूल की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर मैं इसको थोड़ा सा ऐसे करके लिखूँ, ध्यान से देखो, इसको ऐसे लिखा और इसको भी मैं ओपन कर देता हूँ, तो यहाँ पे क्या होगा कि ये हाइड्रोजन इससे ही कर सकता है, इस ऑक्सीजन से, राइट। hydrogen bonding होने के लिए आपको पहले बता रखा हूँ कि हाइड्रोजन का कनेक्शन एक तो खुद फोन से होना चाहिए और वो दूसरा जो बॉन्डिंग जो डॉट डॉट करके दिखा रहा हूँ वो भी फोन से ही वो शो करेगा, राइट। तो यहाँ पे काउंट करो, ये जो 5 या 6 मेंबर रिंग का क्या मतलब है, ध्यान से देखो, ये 1, ये 2, ये 3, ये 4, ये 5 और ये 6। तो ये 6 मेंबर रिंग बन रहा है, तो इसलिए यहाँ पे आपका इंट्रामोलिकुलर हो जाएगा। तो ये ऑर्थो पोजीशन पे है, राइट, तो इसलिए हो जाता है। अगर यही मेटा पे होता तो नहीं हो पाता, क्यों? क्योंकि 6 मेंबर रिंग से ज़्यादा हो जाता, 5 या 6 ही बनना चाहिए। इसलिए मेटा पे कभी भी आपका इंट्रा नहीं होगा और पैरा पोजीशन पे भी कभी इंट्रा नहीं होगा, क्योंकि 5 या 6 मेंबर रिंग नहीं बनेगी। सिमिलरली अगर इस टाइप के मॉलिक्यूल में बात करें तो अगेन आप पहले क्या कर लो, इसको थोड़ा सा ओपन करके लिख दो, राइट, ये OH और ये OH। तो आपका हाइड्रोजन ऑक्सीजन से अटैच है और H bonding होने के लिए अगर ये इधर से ये किया तो आप रिंग काउंट करो, ध्यान से देखो 1 2 3 4 5 और ये वाला 6, तो ये 6 मेंबर बन रहा है। तो इसमें भी क्या हो जाएगा आपका इंट्रामोलिकुलर हो जाएगा। सपोज करो यही OH की पोजीशन अगर यहाँ होती तो फिर नहीं हो पाता, क्यों? क्योंकि आपका कितना मेंबर रिंग हो जाता, वो 6 से ज़्यादा हो जाता। या फिर यही OH अगर यहाँ पे होता, अगर मान लो इसी को मैं यहाँ पे ऐसे लिख रहा हूँ, अगर आपका मान लो कि OH यहाँ पे है और एक OH यहाँ पे है, तो क्या यहाँ पे इंट्रा होगा कि नहीं? तो आप करके देख लो, आप ड्रॉ करके देख लो, 5 या 6 मेंबर बन रहा है क्या? तो ध्यान से देखो 1 2 3 4 और ये 5, ये 5 मेंबर बन रहा है, इसका मतलब इस पोजीशन पे हो जाएंगे, राइट। तो 1 2 पोजीशन पे हो जाएगा, 1 3 पोजीशन पे हो जाएगा, ये 1 2 पोजीशन है, ये 1 3 पोजीशन है, इनमें तो हो जाएंगे, लेकिन 1 4 पोजीशन पे लाता तो फिर इंट्रा नहीं होता, तो फिर क्या होता, इंटर होता। तो इंट्रा के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि 5 या 6 मेंबर रिंग बनना चाहिए after hydrogen bonding. And now last concept या ट्रिक कि अगर आपको कहीं पे कोवलेंट कंपाउंड में boiling point का कंपेरिजन पूछ रहा हो या मेल्टिंग पॉइंट का, तो आप कैसे करेंगे? देखो जनरली जो boiling point का ऑर्डर होता है वही मेल्टिंग पॉइंट का होता है, that is okay, लेकिन हर जगह पे वो नहीं लगता, इसलिए मैंने बिल्कुल डिफरेंट ट्रिक या कंसेप्ट लेके आया हूँ कि boiling point अगर बोलेगा तो आपको ऐसे चेक करना है, मेल्टिंग पॉइंट में ऐसे चेक करना है, कोई कन्फ्यूजन का सीन नहीं होना चाहिए। तो boiling point जब भी आपको चेक करना हो कोवलेंट कंपाउंड में, ये ध्यान रहे, तो सबसे पहले आपको सर्च करना है कि उसमें hydrogen bonding तो नहीं हो रही है, क्योंकि hydrogen bonding होने की वजह से, एक्स्ट्रा बॉन्ड बनने की वजह से, extra molecular force of attraction आने की वजह से उसका boiling point क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो सबसे आगे आप H bond वाले को रख देंगे। अगर hydrogen bonding नहीं है तो चेक करो कि वो मॉलिक्यूल पोलर तो नहीं है, अगर वो पोलर है तो फिर उसका ज़्यादा होगा नॉन पोलर वालों से। अगर सारे ही के सारे नॉन पोलर हैं तो फिर उस केस में कैसे करेंगे, तो फिर जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा होगा उसका boiling point ज़्यादा होगा। तो देखो वेरी सिंपल है, पहले आपको चेक करना है एच बॉन्ड है कि नहीं, अगर एच बॉन्ड है तो उसको सबसे आगे करना है, नहीं है तो पोलैरिटी चेक करो, अगर पोलर है तो वो फिर आगे होगा, और अगर पोलर भी नहीं है, सारे नॉन पोलर हैं, तो फिर उसमें आप देखो जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज़्यादा उसका boiling point ज़्यादा। दूसरा ऑर्गेनिक chemistry में इस टाइप से पूछा जा सकता है, तो यहाँ पे ध्यान से देखो कोई ब्रांचिंग नहीं है, यहाँ पे क्या हो गया, ब्रांच हो गया, राइट। तो यहाँ पे ब्रांचिंग नहीं होने की वजह से क्या होगा, सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, तो आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक हीट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें सरफेस एरिया कम होंगे तो कम ही एरिया में हीट करना पड़ेगा, इसलिए boiling point नॉन ब्रांचिंग का ज़्यादा होगा ब्रांचिंग वन से। यहाँ पे ध्यान रखें क्योंकि सरफेस एरिया पे डिपेंड कर जाएगा, राइट। तो ये boiling point का हो गया। मेल्टिंग पॉइंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको क्या चेक करना है, सिमेट्री। मॉलिक्यूल जितना ज़्यादा सिमेट्रिक होगा उसकी पैकिंग उतनी अच्छी होगी, और अगर पैकिंग अच्छी होगी तो फिर बॉन्डिंग अच्छी होगी एक तरीके से, तो फिर मेल्ट होने में डिफिकल्टी होगी। इसलिए जितना ज़्यादा सिमेट्रिक होगा उतना ज़्यादा मेल्टिंग पॉइंट होगा। जैसे फॉर एग्जांपल, तो ध्यान से देखो इसमें एक सिमेट्री आ रही है, राइट, तो इसलिए इसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होगा क्योंकि इसमें सिमेट्री नहीं है। इधर Cl है तो इधर नहीं है, इधर Cl है तो इधर नहीं है, तो ये सिमेट्रिक नहीं है। तो सिमेट्रिक स्ट्रक्चर का मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होगा in comparison of non symmetric से। दूसरा, अगर ऑर्गेनिक वाले इस टाइप से अगर पूछ लिया जाए तो अगेन वही सिमेट्रिक का पॉइंट लगाना है कि इसकी सिमेट्री बहुत सही है, राइट, सिमेट्रिक है, या फिर you can say कि नॉन ब्रांचिंग वाले, ये इसमें कोई ब्रांचिंग नहीं है, नॉन ब्रांचिंग वाले का मेल्टिंग पॉइंट कम होगा ब्रांचिंग वन से, जबकि boiling point में ये चीज़ें उल्टा हो रही है। तो इसलिए कुछ बच्चे ऐसा कंसेप्ट बना लेते हैं कि जो boiling point का ऑर्डर होगा वही मेल्टिंग पॉइंट का, ये 100% करेक्ट नहीं है, कहीं कहीं पे उल्टा भी है। इसलिए हम कंसेप्ट को ध्यान में रखेंगे कि कैसे हमें चेक करना है। तो I hope ये जो आपको चार tricks हमने दिया है वो सही से समझ में आया होगा। इस पे बेस्ड आप सारे PYQs आप कर सकते हो और आप देखोगे आपसे ईजिली बन जाएगा। Thank you.